एक बेहतरीन ट्रेनिंग वीडियो के सर्च में आप लोगों ने बहुत सारे वीडियोस को देखा और अच्छे अच्छे प्लेयर्स से सुना। इसके बाद भी आपके पास कंक्लूजन नहीं है कि कब, कैसे, कितने घंटे हमें ट्रेनिंग ग्राउंड में होना चाहिए। तो चलिए आज हम जानने की कोशिश करते हैं कि ई स्पोर्ट में ट्रेनिंग की क्या और कितनी इंपॉर्टेंस है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये जानने की ज़रूरत है कि हमें ट्रेनिंग की ज़रूरत क्यों होती है। तो इसका जवाब है फॉर इम्प्रूवमेंट। और जब हम ट्रेनिंग करते हैं तो हम इम्प्रूव क्या करते हैं? Spray stability, reflexes, hip fire accuracy, etcetera etcetera. But जब हम गेम में होते हैं तो ज़्यादातर केसेस में जब भी हम गेम हारते हैं या नॉक होते हैं तो क्या आप वहाँ अपनी spray, reflexes, hip fire accuracy की वजह से चोक करते हो या फिर अपने गेम सेंस की वजह से चोक करते हो? तो इसका आंसर दो टाइप्स के प्लेयर अलग अलग तरीके से देते हैं। पहला वो प्लेयर जो हमेशा ट्रेनिंग ग्राउंड में रहता है, उसका आंसर होगा गेम सेंस की वजह से वो चोक करता है। दूसरा वो प्लेयर जो डेली ट्रेनिंग नहीं करता, उसका आंसर होगा कि वो अपने स्प्रे की वजह से हमेशा चोक करता है। और हाँ, उसका भी कई बार ये आंसर होता है कि वो भी कभी कभी ना कभी गेम सेंस की वजह से चोक करता है। अब यहाँ पर लॉजिकली फैक्ट ये है कि दोनों ही प्लेयर अपनी अपनी जगह पर बिल्कुल सही हैं, क्योंकि दूसरा प्लेयर वो जो ट्रेनिंग नहीं करता तो उसे लगेगा कि वो अपने एक्यूरेसी की वजह से चोक कर रहा है। अब वही पहला प्लेयर वो जो ट्रेनिंग करता रहता है वो भी किसी न किसी रीज़न से चोक करता है। तो यहाँ आपके इम्प्रूवमेंट का कनेक्शन आपके ट्रेनिंग ग्राउंड से है ही नहीं, क्योंकि आप एक बात नोटिस करना, जब भी आप हारते हो तो हमेशा गेम सेंस की मिस्टेक्स की वजह से हारते रहते हो, क्योंकि हमेशा देखा गया है कि प्लेयर बहुत अच्छी स्प्रे स्टेबिलिटी होने के बाद भी वो कई बार गेम हारता है। वो इसलिए क्योंकि आप घंटों ट्रेनिंग ग्राउंड में टाइम बिताने के बाद सिर्फ अपने एक्यूरेसी को अचीव करते हो। लेकिन अब सवाल यहाँ पर यह बनता है कि क्या हमें ट्रेनिंग करनी भी चाहिए या नहीं करनी चाहिए? तो इसका आंसर ये है कि आपको ट्रेनिंग बिल्कुल करनी चाहिए। और रही बात आपको कितना देर ट्रेनिंग करना चाहिए, तो इसका आंसर आपके ऊपर डिपेंड करता है। मेरा भी यही मानना है कि आपको ट्रेनिंग तब तक करनी चाहिए जब तक आपको ये ना लगने लगे कि हाँ अब मेरा हाथ सेट हो चुका है, मैं वार्म अप कर चुका हूँ। वो चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती हैं कि आप कितने मिनट ट्रेनिंग करते हो। वो पाँच मिनट भी हो सकता है, वो दस मिनट भी हो सकता है, वो तीस मिनट भी हो सकता है, या, या वो घंटे भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा ओपिनियन लास्ट में ये होता है, आपको ट्रेनिंग के साथ साथ अपने गेम सेंस पर भी अच्छी तरीके से वर्क करना होता है। Training ground never makes you a great player, but your mindset and game sense definitely makes you great player. आपको अपने गेम सेंस के साथ साथ अपने ट्रेनिंग ग्राउंड को भी बहुत अच्छी तरीके से ध्यान देना है एंड ट्रेनिंग ग्राउंड के साथ साथ अपने गेम सेंस को भी सिमिलरली वे में अचीव करते रहना है, उसको इम्प्रूव करते रहना है। अगर आप ये सोचते हो कि सिर्फ घंटों ट्रेनिंग करने से एक अच्छा प्लेयर अच्छा बन जाता है, तो ऐसा नहीं होता है। ट्रेनिंग के साथ साथ आपके माइंडसेट का अच्छा होना, आपकी गेम सेंस का अच्छा होना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और then इसी का अपोजिट ये भी होता है कि अगर आपका गेम सेंस बहुत अच्छा है और आप अच्छे से ट्रेनिंग भी नहीं करते तो भी आप कभी भी अच्छी तरीके से एक अच्छे प्लेयर नहीं बन पाओगे।
तो फ्रेंड्स वीडियो यहीं तक थी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि मैं हमेशा आपके लिए इसी तरीके से वीडियोस लाता रहता हूं जिससे कि आपको एक अच्छा हेल्प मिलता है ई स्पोर्ट में ग्रो करने के लिए। तो फ्रेंड्स चलता हूँ, लौटता हूँ न्यू वीडियो के साथ। बाय।